Hello friends, welcome to GK stream. हम हिमाचल प्रदेश की अनुसूचित जातियों के बारे में बात कर रहे हैं। आज की इस वीडियो में हम बाकी बची हुई जातियों के बारे में बात करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं अचरज जाति की। आचार्य अर्थात अध्यापक आचार्य को अचरज अथवा चारज नामों से भी जाना जाता है। अचरज ब्राह्मण होते हैं जो मृत्यु के बाद वाले संस्कार करते हैं और बदले में दान लेते हैं। एक दंतकथा कहती है कि यह समुदाय पांच गौर और पांच द्रविड़ों से उत्पन्न ब्राह्मण है। यह लोग मृत्यु के तेरह दिन के अंदर ही दान ले लेते हैं, जिसे दूषित माना गया है, इसलिए इन्हें समुदाय से निकाल दिया गया था। बाद में ये एक अलग समुदाय अचरज के रूप में विकसित हुए। अचरज का एक वर्ग जो अपने ही समुदाय के मृत्यु संस्कार करते हैं, उन्हें महाचरज, पराचरज अथवा महाब्राह्मण कहा जाता है। ये कुछ ही जिलों में कम संख्या में रहते हैं। इनके गोत्र शांडिल, मोदगिल, भारद्वाज आदि हैं। समुदाय का सामाजिक नियंत्रण उनकी अपनी आचार्य सभा यानी परिषद के पास होता है, जिनका मुख्यालय सुंदरनगर मंडी में है। उनके भिन्न भिन्न कुल देवता हैं, जैसे नाहर सिंह, सोहनी देवी, नैना देवी और घाघस देवी, जो उनके स्थानीय ग्राम देवता भी हैं। ये था अचरज के बारे में। अब बात करते हैं भाट जाति के बारे में। परंपरागत तौर पर भाट राजाओं की गाथाएं गाते थे, जब शासक एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते रहते थे। उनके पीछे एक समूह होता था जो उनके परिवार का इतिहास और उनके साहसी कार्यों का बखान करता था। उन्होंने सिरमौर के ट्रांस गिरी और सिसगिरी क्षेत्रों में प्रयास किया। वे खुद को ब्राह्मण कहते हैं, परंतु ब्राह्मण इसे स्वीकार नहीं करते। खेल एक छोटा समूह होता है तथा विवाह संबंधी को नियमित करने का एक तरीका है। उनमें से कुछ अपने नाम के साथ भाट लिखते हैं, जबकि आजकल ये शर्मा सरनेम भी लिखते हैं। उनका मुख्य व्यवसाय खेती है, जबकि कुछ पुरोहित का काम भी करते हैं। उनकी कोई सामुदायिक परिषद नहीं होती। पवित्र स्थल हरिद्वार, वैष्णो देवी, ज्वालामुखी, केदारनाथ, बद्रीनाथ और हाटकोटी आदि। आइए अब जानते हैं बत्रा अर्थात बटाहरा जाति के बारे में। पंजाबी में बत्रा शब्द को बट्टा अर्थात पत्थर से लिया गया है। इनका मुख्य व्यवसाय पत्थरों को तोड़ना, तराशना था तथा इन्हें मिस्त्री अथवा राज भी कहा जाता था। पत्थरों के काम में यह पहाड़ों के भावियों लोगों के समान है। कांगड़ा में खुद को जम्मूलिया राजपूत कहते हैं, जो 1905 के जम्मू में आए भूकंप के बाद यहां आ गए थे। धर्मशाला में एक बत्रा मोहल्ला है। वे मुख्यतः कांगड़ा, मंडी और चंबा जिले में हैं। सामाजिक मतभेद इनके समुदाय के अपने लोगों द्वारा सुलझाए जाते हैं, जो स्याने यानी बड़े बूढ़े लोग होते हैं।
दिवाली से अगले दिन ये लोग विश्वकर्मा दिवस को बड़े हर्षोल्लास से मनाते हैं। इस दिन ये काम से छुट्टी लेते हैं और अपने औजारों की पूजा करते हैं। अगली जाति है खटिक। ऊंचाई वाले क्षेत्र जैसे भरमौर, पांगी, कुल्लू और लाहौल स्पीति के अलावा पूरे प्रदेश में फैले हुए हैं। खटिक शब्द संस्कृत के शब्द खट्टिका से उत्पन्न प्रतीत होता है, जिसका अर्थ होता है कसाई अथवा शिकारी। उन्हें उत्तर प्रदेश और पंजाब से यहाँ आया हुआ माना जाता है, जो कमाई के लिए यहाँ आए हैं। एक मान्यता के अनुसार ब्रह्मा ने इन्हें बकरी की खाल, पेड़ की छाल और लाख दिया था, इसलिए अब यह लोग बकरी और हिरण की खाल को पेड़ की छाल और लाख से रंगते हैं। ये पंजाबी और चंबियाली बोलते हैं और फारसी इनकी लिपि है। खटिकों को दो मुख्य भागों में बांटा गया है, हिंदू खटिक और मुस्लिम खटिक। मुस्लिम खटिक, जिन्हें कसाई भी कहा जाता है। हिंदू खटिक तीन वर्गों में विभाजित है। चिकसूप, यानी छज बनाने वाले। बुचड़, जो बकरे का मांस बेचते हैं, परंतु गाय का नहीं, उन्हें आगे मेहरा और बादी वर्गों में बांटा जाता है। सुनखर, जो फल और सब्जियाँ बेचने वाले होते हैं। खटिकों ने सिंह उपनाम का प्रयोग शुरू कर दिया है। मामला यानी वधु मूल्य। सामान्यतः दिवंगत पति का छोटा भाई विधवा पुनर्विवाह के लिए पहली पसंद होता है। अगर यह अपने पति के भाई से विवाह नहीं करना चाहती तो भी वह परिवार में रह सकती है और अवैध संबंध बना सकती है। इससे उत्पन्न बच्चों को चखंडू अथवा हल्लाद कहा जाता है। जाटू, मुंडन संस्कार होता है। जैल, लड़का लड़की का गठबंधन जैल से किया जाता है। पितृपक्ष, हर साल परिवार के मृतक सदस्यों को भोजन तथा उसकी पसंद के सभी व्यंजन चढ़ाए जाते हैं। इनके व्यवसाय की बात करें तो इनका मुख्य व्यवसाय भेड़, बकरियों को काटकर उनका मांस बेचना है। कुछ लोग चमड़े से भी कमाई करते हैं। इनकी अपनी बिरादरी पंचायतें हैं, जिसका मुखिया चौधरी होता है, जिसे पंच चुनते हैं। धर्म हिंदू खटिक गुरु नानक पंथी के अनुयायी है, जबकि वे कोई भी सिख सिद्धांतों को नहीं मानते। ये समुदाय भैरों, मालदेवता तथा सिद्ध मसानी को पूजते हैं, जिसे माता मसानी भी कहते हैं। उनके धार्मिक स्थल हरिद्वार, मणिमहेश, माता वैष्णो देवी है। मुख्य मेले मिंजर, सुई मेला, भरमौर यात्रा है। नेक्स्ट जाति को जानने से पहले अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए अब जानते हैं लोहार जाति के बारे में। लोहार ग्रामीण समुदाय का एक ऐसा वर्ग है जिन्हें काम के बदले में फसल का हिस्सा मिलता है। ये फसल उगाने में इस्तेमाल होने वाले लोहे के हर तरह के औजार बनाते हैं और उनकी मुरम्मत करते हैं। इनके खान पान की बात करें तो छाह और चावल को पकाकर झोल बनाया जाता है, जो गरीब लोग अक्सर खाते हैं। महानी यानी कच्चे आमों का रस पकाकर और खटाई अथवा कढ़ी यानी कच्चे आमों को तलकर खाना इनका मुख्य पकवान है।
सामाजिक प्रणाली सिरमौर और शिमला के नीचे वाले क्षेत्रों में उन्हें स्वर्ण शूद्र माना जाता है, जो कुम्हारों की तरह है। इनके अन्य नाम तरखान अथवा बधाई है, जो कनैतों के समतुल्य है, परंतु कुल्लू में इन्हें असवर्ण शूद्र माना जाता है, जो डाकी के बराबर हैं। स्पीति में लोहे का काम करने वाले समुदाय को जोन अथवा जोबो कहा जाता है। इनकी कोई औपचारिक परिषद नहीं है, परंतु सियाणे सब सामाजिक मतभेद सुलझाते हैं। अब बारी आती है सुनार जाति की। सुनार गांव में सोने का काम करते हैं और कभी-कभी पैसे उधार भी देते हैं। ये लोग बाहर से मुख्यतः पंजाब से पुराने समय में हिमाचल में आए थे। यहाँ पर ये सदियों से रह रहे हैं, परंतु अपने इतिहास के बारे में जानने में असमर्थ है। सोनी, कपिला, जरगर अथवा जोरगर इनके पर्यायवाची शब्द हैं। इनके दो वर्ग हैं। पहला वर्ग टंक अथवा टोंक है। इनकी उत्पत्ति खत्री वंश से हुई है। दूसरा वर्ग मैर है, जो राजपूत वंश के माने जाते हैं। शिमला की ऊपरी पहाड़ियों में इन्हें भरीड़ा कहा जाता है। सौल, कपलाश, हांडा, वर्मा, मेहता, सोनी आदि इनके गोत्र हैं। सुनार खत्री समुदाय के समतुल्य हैं। अगली जाति है ठठेरा, जिनको धातु का काम करने वाले भी कहा जाता है। ठठेरा वह व्यक्ति होता है जो कांसे, तांबे और मिश्रित धातुओं के बर्तन बनाता है। रोज के अनुसार कसेरा वह व्यक्ति है जो बर्तन बनाता है और ठठेरा उन्हें बेचता है। कसेरा शब्द कांस्य से लिया गया है। वे अपना मूल सौ भुजाओं वाले अर्जुन यानी सहस्त्रार्जुन को मानते हैं, जो क्षत्रियों में आते हैं। ये देवनागरी और गुरुमुखी दोनों लिखते हैं तथा हिंदी और पंजाबी बोलते हैं। वाधवा, मेहता, उप्पल, चढ़ा, आनंद और वर्मा इनके मुख्य गोत्र हैं। विवाह संस्कार आर्य समाज की हिदायतों के अनुसार हिंदुओं में और सिखों में गुरु ग्रंथ साहिब के आनंद कारज के अनुसार होता है। हिंदू ठठेरा अलग अलग कुल और स्थानीय देवताओं को मानते हैं, जैसे बाबा अचलेचर, विश्वकर्मा और कार्तिक ऋषि आदि। काली और ब्रजेश्वरी देवी की हिंदुओं और सिखों पर खास कृपा है। हिमाचल प्रदेश की जातियों में अब बारी आती है जुलाहा जाति की। जुलाहा कबीर पंथी कोयर बुनकर हैं। जुलाहा शब्द फारसी के शब्द जुलाहा से लिया गया है, जिसका अर्थ है धागे का गोला। इसी तरह से हिंदी का शब्द जाला अथवा जाली भी यह बताता है, जिसका अर्थ है धागों का जाल। परंपरागत तौर पर जुलाहे बुनाई के काम पर निर्भर थे, परंतु अब उनमें से अधिकांश ने यह काम छोड़ दिया है। कबीर रामानंद के शिष्य थे। वे ब्राह्मण विधवा से बनारस में पैदा हुए थे, परंतु उनका पालन पोषण एक मुस्लिम दंपति ने किया था, जिनका व्यवसाय बुनाई था। इस समुदाय की अधिकांश संख्या कांगड़ा, बिलासपुर, मंडी, शिमला, सोलन और हमीरपुर में है। प्राचीन समय में इनकी लिपि टांकरी थी।
साफा एक पगड़ी होती है जिसे घर का सबसे बड़ा आदमी त्योहारों और विवाह समारोह में सिर पर पहनता है। इनके खान पान की बात करें तो खास मौकों पर दूध के साथ बबरू और पतौड़े खाए जाते हैं। दूध से बने उत्पाद जैसे लस्सी, मट्ठा और झोल अक्सर खाए जाते हैं। यह समुदाय तैमलू, जनेओगल, भट्टी, जुबलियानी, दोद जुबिलानी और गौतम आदि गोत्रों में बंटा है। इस समुदाय के विवाह के प्रकार है बट्टा सट्टा, धर्म, पुण्य, झंझरारा अथवा चादर डालना यानी विधवा का पुनर्विवाह उसके मृत पति के छोटे भाई से होता है। विवाह में दूल्हे के घर पर लाड़ा और लाड़ी पीपल की पूजा करते हैं और इसकी परिक्रमा करते हैं। इनके जन्म संस्कार की बात करें तो गुंतरौलाह बच्चे के जन्म के बाद इस संस्कार से घर की शुद्धि होती है। पुत्र जन्म के आनंद को अकुनरित चने और चीनी बांटकर मनाया जाता है तथा औरतें रंजून जूना गाती हैं। जाटलू मुंडन संस्कार होता है। धर्म से यह हिंदू होते हैं जो सनातन कबीर पंथ तथा राधा स्वामी पंथों को मानते हैं। तोन भराड़ी, गुग्गा, गुगरी, बालकनाथ, आसापुरी इनके कुल देवता हैं। इनके अलावा नाहर सिंह, लखदाता, माता नैना देवी, वैष्णो देवी आदि भी हैं। यह समुदाय स्वांग हास्य नाटक करता है। गुग्गा नवमी त्योहार में ये लोग गुग्गा मंडली में डमरू और कांस्य थालियां भी बजाते हैं। इसके अलावा रात में परंपरागत चंद्रावली लोकगीत और नृत्य में भी भाग लेते हैं। अनुसूचित जातियों में जुलाहा जाति को ही स्वर्ण जातियों द्वारा सबसे अधिक सम्मान दिया जाता है। अगली जाति है कुम्हार। ये खानदानी मटकन होते हैं जो कुंभकार शब्द से लिया गया है, जिसका अर्थ है मिट्टी का घड़ा अथवा घट बनाने वाला। कई स्थानों पर इन्हें घुमाहार, गमियार, घड़ाला आदि भी कहा जाता है। इन्हें प्रजापति का सामान्य पद दिया गया है, जिसका अर्थ है विश्व के लोक के भगवान। इस पदवी का संबंध समुदाय की कथा से है, जिसके अनुसार ब्रह्मा के पुत्र ने मिट्टी के घड़े में ताजा गन्ने संरक्षित किए थे। यह एक स्वर्ण जाति है। बबरू और चावल के आटे की अकली इनके विशेष व्यंजन हैं। यह बीड़ी, सिगरेट पीते हैं अथवा हुकपरा अथवा कली अथवा झांझरी में खुला तंबाकू का सेवन करते हैं। इनके कुछ गोत्र है शांडिल, कशाब और भरादरिये। कुछ लोग राधा स्वामी पंथ के अनुयायी भी हैं। विवाह प्रणाली में बटा सटा और धर्म पुण्य सामान्य विवाह हैं। दुल्हे के घर पर अंदरेला और पीपल अथवा ब्रह्मा पूजा की जाती है। दुल्हा दुल्हन एक पवित्र वृक्ष की पूजा करते हैं और उसके चारों तरफ सफेद धागा बांधकर उसकी पूजा करते हैं तथा उसकी परिक्रमा करते हैं। विवाह का ताज अथवा सेहरा स्थानीय देवता लखदाता को वीरवार को चढ़ाया जाता है।
दुल्हन जुलाई अगस्त में पहले काले महीने के दौरान सास के साथ नहीं रहती। गुंतरौला यानी बच्चा होने के तेरह दिन तक घर को अशुद्ध माना जाता है तथा गुंतरौला के साथ इसकी शुद्धि का संस्कार किया जाता है। पुत्र जन्म को गांव की औरतें रंजुन जूना गाकर मनाती हैं। कुम्हार हिंदू होते हैं। गोदड़िया सिद्ध, बाबा बालकनाथ, लखदाता, नाहर सिंह और गुग्गा इनके मुख्य देवता हैं। लखदाता को खुश करने के लिए छिंज तथा गुग्गा को मनाने के लिए आठ दिन का उत्सव मनाया जाता है, जिसके बाद रक्षाबंधन का त्योहार आता है। नाहर सिंह सीटी बजाने वाला देवता पीपल के पेड़ में रहता है। राधा स्वामी पंथ के लोगों का देवताओं में विश्वास कम है और ये पंजाब के ब्यास में अपने गुरु के मंदिर में जाते हैं। इनके मुख्य लोकगीत है मोहन, गंबरी, रांछो, फुलमू, बालोमहिया, कुंजू, चेचनलो। इस समुदाय के अन्य समुदायों के साथ जजमानों वाले रिश्ते हैं तथा ये लोग घड़ों के बदले फसल का हिस्सा लेते हैं। फसल कटने के समय कुम्हारों को दिया जाने वाला हिस्सा खलौटी कहलाता है। आइए अब बात करते हैं नाई, बाल काटने वाले के बारे में। मुस्लिम समुदाय में इन्हें हजाम कहते हैं तथा हिंदू समुदाय में ये खुद को कुलीन ब्राह्मण कहते हैं। नाई शब्द संस्कृत के शब्द नापिका से बना हुआ प्रतीत होता है, जिसका अर्थ है नाखून काटने वाला अथवा जिसका कार्य नाखून काटना है। इस शब्द की व्युत्पत्ति बताती है कि इसे शब्द नाहन से लिया गया है, जिसका अर्थ है जिसे अस्वीकार नहीं किया जा सकता अथवा जो अपनी मर्जी से मना कर दे। ये जजमानों की मालिश किया करते थे। कुछ का मानना है कि यह शब्द हिंदी के न्याय अथवा न्यायी से बना है, जिसका अर्थ न्याय अथवा न्याय निर्णय करने वाला जज। नाई को शादी और मृत्यु के अवसरों पर राजा की तरह सम्मानित किया जाता है तथा उसकी पत्नी नाइन रानी मानी जाती है। इन अवसरों पर नाई को दरोगा भी कहा जाता है। वह विवाह में बातचीत में अहम भूमिका निभाते हैं। ये समारोह में लोगों को बुलाते हैं। नाई दुल्हे का निजी सलाहकार होता है तथा नाइन दुल्हन की वे एक बड़ी टाकार की पाइप बजाते हैं, जिसे युद्ध बिगुल रणसिंगा कहा जाता है। ये सभी सेवाएं देने के बदले उन्हें लाग यानी मानदेय दिया जाता है, जो सामान्यतः फसल का हिस्सा होता है। इनके मुख्य खाद्य भल्ले, बबरू, सेवियां, अनकली आदि हैं। आदमी बीड़ी, सिगरेट के अलावा हुक्का, कली, झाझरी में खुले तंबाकू से धूम्रपान करते हैं। उनके कई गोत्र हैं जैसे कश्यप, भारद्वाज, कौंडल जसवाल, जम्मौल, पटियाल, चंदेल, कटोच, कपूर आदि। नाई खुद को क्षत्रिय के वंशज बताते हैं।
अन्नप्राशन, बच्चे को पहली बार अन्न खिलाने का संस्कार होता है। गुनोर गुंतर, प्रसव के बाद का शुद्धिकरण को बोला जाता है। महिलाएं पुत्र के जन्म पर रंजुन जूना गाती हैं। जनेऊ, ये पुरुष को विवाह के समय पहनाया जाता है। विवाह संस्कार में अंधेरा यानी नए घर में वधू का पहला प्रवेश। मुकलावा मतलब दुल्हन की अपने घर से विदाई। टके लेना यानी वधु मूल्य नाइन कामदेव की तस्वीर बनाती है जो दुल्हा दुल्हन द्वारा पूजी जाती है। मृत्यु संस्कार में पिंडदान, विसर्जन और दान। बारसी मृत्यु के एक साल बाद का संस्कार। चब्बरखा मृत्यु के चार साल बाद का संस्कार आदि शामिल हैं। ये नाई की दुकानें और बाल काटने की दुकानें चलाते हैं। इसके साथ ही यह खेती और पशुपालन भी करते हैं। सामुदायिक परिषद, इनकी एक औपचारिक परिषद है जिसका मुख्यालय हमीरपुर में है। इसमें एक अध्यक्ष और एक सचिव होता है। इसमें शामिल होने के लिए प्रत्येक परिवार से बारह रुपए लिए जाते हैं। ये परिषद नाइयों को पिछड़े वर्ग से अनुसूचित जाति के वर्ग में लाना चाहती है। इनके क्षेत्रीय लोकगीत और कथाएं पुराण, भगत, नारसी सेठ, रामायण, महाभारत, कुंजू चेचलों, रांझू फलमू, गंबरी, मोहन, भजन, भेंटे आदि है। इनके प्रसिद्ध वाद्य यंत्र दुंतार, ढोलक, खड़ताल, खंजर, चिमटे और घटियां हैं। नेक्स्ट जाति है सन्हाई। सन्हाई का अर्थ है जो लोग लंबी नलीदार शहनाई बजाते हैं। ये पहाड़ी बोलते हैं तथा इनकी पुरानी लिपि टांकरी थी, परंतु अब इसका स्थान फारसी, अरेबिक और देवनागरी ने ले लिया है। उनका स्थान हाली, कोली, बैसी तथा चनाल के समतुल्य है, परंतु चूढ़े, चमार और डुमणों से ऊपर है। सरगुड़ी अथवा गधोज विधवा का पति के छोटे भाई से विवाह को कहते हैं। झजनरारा तलाक के बाद पुनर्विवाह को कहा जाता है। अगर किसी व्यक्ति के चार पुत्र हैं तो उसकी जायदाद के पांच हिस्से होंगे। पांचवा हिस्सा माता पिता का होगा। यह हिस्सा पिता की मृत्यु के बाद बड़े पुत्र को मिलेगा। सन्हाई मंदिरों, विवाहों के साथ साथ मिंजर तथा विशु जैसे मेलों में भी शहनाई बजाते हैं। जब ये शव यात्रा में शहनाई बजाते हैं तो इन्हें हेसी कहा जाता है। भगवान शिव इनके मुख्य आराध्य हैं। अब बात करते हैं सैनियों की। सैनी हिंदू बागवान है जो जमुना क्षेत्र में माली तथा अन्य क्षेत्रों में अरैण तथा बागवान के नाम से जाने जाते हैं। सैनी शब्द रसैनी अथवा रसई से लिया गया है, जिसका अर्थ है कौशल, क्योंकि ये लोग हाथों से इतना बढ़िया काम करते हैं जो कि उद्योग और योग्यता से भी नहीं किया जा सकता। ये समुदाय मुख्यतः हमीरपुर, बिलासपुर, कांगड़ा, शिमला और सिरमौर में फैला है। सूत्रों के अनुसार ये लोग महाराजा रंजीत सिंह के समय में पंजाब के होशियारपुर के चंजोवाल गांव से आए थे।
इनकी बोली पंजाबी, हिंदी और उर्दू का मिश्रण है। इनकी लिपियां देवनागरी, गुरुमुखी तथा फारसी अरेबिक हैं। यह मांसाहारी हैं तथा बकरी, मुर्गी और खरगोश का मांस खाते हैं। इनके बहुत से गोत्र होते हैं। मेहरा, मसूते, चेरे, घुगनी, तांबर, बड़वाल, सालाहारी, भांगा, भेला, बोली, चोरी, गिद्दे, मुलाना, सुग्गे आदि। विधवा का विवाह पति के बड़े भाई, छोटे भाई या बहन के पति से करवा दिया जाता है। अन्नप्राशन, बच्चे को पहली बार अन्न खिलाने का संस्कार होता है। मुंडन, बच्चे के बाल कटवाने का संस्कार होता है। पगड़ी, री, रस्म, मृत्यु के सोलह दिन बाद पूरे समुदाय को खाना खिलाया जाता है। मामा सफेद कपड़ा अथवा पगड़ी लाता है और दिवंगत के बड़े पुत्र के सिर पर पहनाता है, जिसका अर्थ होता है कि दिवंगत पिता की जिम्मेदारियां और शक्तियां इसके पास आ गई हैं। इनके व्यवसाय की बात करें तो इनका खानदानी पेशा कृषि के साथ साथ नकदी बागवानी भी है। जिनके पास जमीन नहीं है उन्हें नया तोड़ योजना यानी भूमिहीनों में भूमि वितरण के अंतर्गत भूमि मिली है, जो 20 पॉइंट आर्थिक कार्यक्रम के तहत आती है। इनके धर्म की बात करें तो ये अपने क्षेत्रीय देवी देवताओं को पूजते हैं, जैसे नाग देवता और बाबा गोरखनाथ। रविवार का दिन नाग देवता को समर्पित है। बाबा गोरखनाथ के अनुयायी राजा भर्तहरि चंद्र को भी उच्च स्थान प्राप्त है। मकर संक्रांति के दिन चंजोवाल गांव, जो कि उनका वास्तविक जन्म स्थान है, में मेला लगता है, जिसमें बाबा गोरखनाथ और भर्तहरि चंद्र की दैव्य शक्तियों का बखान किया जाता है। ये लोग जेठ माह यानी मई जून के पहले मंगलवार को पीपल के पेड़ की पूजा करते हैं। नाग देवता और पीपल का भगवान शिव से गहरा संबंध है। परंपरागत जजमानी प्रथा स्थानीय भाषा में सेप्पी सिर्फ तरखान और लोहारों में विद्यमान है। दोस्तों, अब बारी आती है डुमना जाति की। ये चंबा, कांगड़ा और शिमला के पहाड़ों में रहते हैं। चंबा में इन्हें डुम नाम से पुकारा जाता है। ये बांस से चीजें बनाने का काम करते हैं। ये छलनियां, सूप पंखे, ददियां और बांस की अन्य चीजें बनाते हैं। रेहडन या रिहारा जाति डुमना जाति के समवर्गीय है। ये कांगड़ा और शिमला हिल्स में पाई जाती है, जहां इन्हें ग्वाला या गडरिया कहा जाता है। ये ट्रिंकेट्स यानी सस्ते गहने बनाते हैं जो कांस्य धातुओं से बनते हैं। इन्हें गदी महिलाएं पहनती हैं। अब तेली जाति के बारे में जानते हैं। यह हिंदू और मुस्लिम लोगों का समुदाय है जो व्यवसाय से तेल के कोल्हू का काम करते हैं। ये व्यवहारिक रूप से राज्य के हर जिले में फैले हैं। इनकी लिपि फारसी अरेबिक है। मुस्लिम तेली मुख्यतः शेख और पठान होते हैं। मुस्लिम समुदाय के अन्य समूहों में इनका विवाह हो सकता है, परंतु सैयद मुस्लिम अपनी पुत्री का विवाह तेली परिवार में नहीं करते, जबकि तेलियों की पुत्री अपने परिवार में ला सकते हैं।
स्थानीय लोगों के अनुसार तेली वास्तव में हिंदू थे, परंतु कुछ लोगों ने बाद में इस्लाम अपना लिया। उनके कुछ नियम भी उन्हें हिंदू उत्पत्ति का बताते हैं, जैसे मुस्लिम समुदाय के विपरीत तेली, चचेरे, ममेरे भाई बहनों में विवाह नहीं करते। मेहर वधु मूल्य होता है। निकाहनाम में मेहर की रकम बताई जाती है। विवाह में वर वधु को निकाह की मेहंदी लगाई जाती है। खिरपू बच्चे को पहली बार अन्न खिलाने को कहते हैं। जाटलू मुंडन को कहते हैं। इद्दत, पति की मृत्यु होने पर विधवा तीन महीने दस दिन तक घर से बाहर नहीं जाती। ये पीर और मजारों को पूजते हैं। अब बात करते हैं गिरथ जाति की, जो कि इस वीडियो की और हिमाचल प्रदेश की अनुसूचित जाति की आखिरी जाति है। गिरथ घृत अथवा चौधरी ब्राह्मण और राजपूतों के बाद आते हैं, जो हिंदू समुदाय में सर्वाधिक हैं। यह हिमाचल के उत्तर पश्चिम भाग कांगड़ा, हमीरपुर, ऊना और बिलासपुर में बसे हैं। गिरथ शब्द घृता अथवा घी शब्द से बना है, क्योंकि यह माना जाता है कि भगवान शिव ने उन्हें घी से बनाया था। कहा जाता है कि यह लोग कभी नहीं थकते और सबसे अधिक मेहनती और सफल किसान हैं। इस समुदाय के व्यक्ति अपनी उत्पत्ति एक साधु घृत ऋषि से मानते हैं तथा खुद को महाभारत के कौरवों से भी जोड़ते हैं। उनकी महासभा अपने समुदाय को गिरथ की जगह घृत नाम देना चाहती है। यह क्षेत्रीय बोलियां जैसे कांगड़ी और बिलासपुरी यानी कहलूरी बोलते हैं। इनके त्योहार के पकवान हैं अनकली, बबरू, खीर आदि है। गिरथ की आठ श्रेणियां हैं कानुदल, भारद्वाज, भटलू, बड़ियाल, पाथरी, छबरू, रेहू और छोरा। इनकी विवाह संधियां एक मध्यस्थ के द्वारा तय की जाती है, जिसे रोबारा अथवा रबारू कहा जाता है। बरीना वधु मूल्य को कहते हैं। धुआंजू एक व्यक्ति की दोबारा शादी को कहा जाता है। झंझारारा या चादर डालना विधवा पुनर्विवाह को कहा जाता है। दुल्हा दुल्हन पीपल की पूजा करते हैं और कुछ लोग दारण वृक्ष को पूज कर परिक्रमा करते हैं। गुंतराला प्रसव के बाद शुद्धि संस्कार जो गौमूत्र से किया जाता है। सबसे बड़े पुत्र का मुंडन बालस्वरूपी अथवा दियोठ सिद्ध के मंदिर में कटवाए जाते हैं। इनके व्यवसाय की बात करें तो गिरथ मूलतः किसान समुदाय हैं। उन्हें उनके मेहनती स्वभाव के लिए जाना जाता है। एक कहावत भी है, गिरथ बच्चा जम पाया, डाल बासूत कम पाया, अर्थात जब गिरथ पैदा होता है तो खेती की झाड़ियों को उखड़ने का डर सताने लग जाता है। यह राज्य का सबसे बड़ी ओबीसी समुदाय है। गांव के अथवा स्थानीय देवी देवता है बालाकृपा महादेव, ज्वालामुखी, ब्रिजेश्वरी माता, चामुंडा देवी, नैना देवी और चिंतपूर्णी आदि। अखिल भारतीय क्षेत्रीय घृत, चाहना और मटी महासभा इस समुदाय के उत्थान के लिए प्रयासरत हैं।
दोस्तों, हमने हिमाचल प्रदेश की लगभग सभी जातियों के बारे में पिछली वीडियो में और इस वीडियो में पूरी तरह से जान लिया है। एग्जाम में इससे बाहर कुछ भी नहीं पूछा जाएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में कुछ और नए टॉपिक के साथ फिर मुलाकात होगी। जुड़े रहिए जी के स्ट्रीम चैनल के साथ। अब इजाजत चाहते हैं। नमस्कार।